दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रीन प्लानेट के गहन और लंबी शोद के बाद तयार किये गए इस प्रोड़क्ट के नाम से ही आपको आभास हो गया होगा कि ये आपकी पतरी और उससे होने वाली जान लेवा पीड़ा से बचाने में सहायता के लिए ग्रीन प्लानेट के द्वारा तयार की गई रामबान ओशधी है दोस्तों हमारी शरीर में प्रमुख दो तरहा की पतरी यानि स्टोन्स हैं जो ज्यादा बनती हैं इसमें से एक है किड्नी स्टोन इसे रीनल स्टोन या फिर गुर्दे की पतरी भी कहते हैं और दूसरी है गौल ब्लादर स्टोन इसे पित की थैली की पतरी भी कहा जाता है किडनी स्टोन के बारे में। किडनी में जाने अंजाने बहुत बुरा असर डाल रहे हैं। और असहनियत दर्थ होता है। मधुमे कि रोगियों में किडनी की पत्री होने की ज्यादा संभाव न रहती है। और अब बात करते हैं गॉल ब्लाडर स्टोन यानि कि पित की पत्री के बारे में। दोस्तों पित की थैली भी ऐसा ही हमारे शरीर का एक मुख्य हिस्सा है। पित की थैली में से बाइल नामक रस जैसा पदार्थ निकलता है जो कुलस्ट्रॉल और फैट को गलानी में सहायता करता है। इसमें मुख्य दो प्रकार की पत्री पाई जाती है एक कुलस्ट्रॉल स्टोन और दूसरी बिल्रोबिन स्टोन ये दोनों कुलस्ट्रॉल और बिल्रोबिन के अधिक मात्रा में होने से बनती है। इन दोनों में भी इनसान को असेहनिय जानलेवा प्रकार के दर्थ का सामना करना पड़ता है। ये स्टोन्स कई बार इतने बड़े हो जाते हैं कि पित की थैले को ही ओपरेशन के जरिये इनसान के शरीर से बाहर निकालना पड़ता है। दोस्तों, ग्रीन प्लानेट द्वारा तयार किया गया हब न्यूद स्टोन स्वीप सिरप पथरी से निजात पाने में आपकी सहायता करता है। इसमें मुत्रवर्धक, लिथो ट्रोपिक, विरोध भड़काओं अनुरूप कारवाई है। 5. अस्थाई पानी के वजन को कम करने में सहायता करता है। 6. मुत्रशय में पियेट संतुलन बनाई रखने में सहायता करता है। साथ, स्लैश्मिक अखंडता बनाए रखने में सहायता करता है। इसका तवाल 10-15 मिलिलीटर दिन में 3 बार करें। ग्रीन मॉनिंग